हलो प्रेंट्स, वेरी गूड इबनिंग टो अलो फ्यू, आज हम लोग काफी दिन बाद यहाँ पर मिले हुए हैं और डिस्कुस करेंगे टॉप 50 कोशन्ट जो आपके होम सैंस के स्वभी एक्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा चाहे आप TGT दे रहे हो यह फिर आप UGC की नेट का पेपर दे रहे हूं जहां भी आपका nutrition science और phagology से जो कोशन्स आते हैं उन सभी कोशन्स को आप आज कवर करेंगे हम लोग यह 50 कोशन्स का सिरीज होगा इसमें टॉप 50 MCQ को डिस्कुस करेंगे और यह कुछ MCQ ऐसा होगा जो आपके अलग-अलग topics से लिया गया ह कोई एक यह दो topics से लिया गया है जो कि important segment होगा चीक है very good evening सभी को आप जितने भी लोग जुड़े वह हैं राधिका आराधना आप सभी को very good evening रेखा, सिंग, राधिका बिल्कुल आ गया है राधिका thank you so much आप लोग इतना wait करते हैं और आप लोग इतना appreciate करते हैं इसके लिए very very thanks चलिए आज discuss करें पहले question को आप देख पा रहे होंगे question number और इसको थोड़ा सावधानी से answer देने की कोशिस करेंगा क्योंकि जो questions लंबे होते हैं इसका मतलब यह नहीं कि वो tough होते हैं इसी भी होते हैं क्योंकि 50 questions है तो थोड़ा से हम लोग इस पड़ले discuss करेंगे content को भी और topic को भी चले नी तू यादो सभी को स्टार्ट करें question number one देख पा रहे होंगे आप मार्चित मैले कपड़ों में सरलता परो तेल एवं गर्ध निकाल देते हैं गर्ध का मतलब होता है कि अप मार्चित मैले कपड़ों से सरलता परो तेल या गर्ध को निकाल देते हैं अप मार्चित जल का प्रिष्ट तनाव बढ़ा देते हैं इसमें से right answer क्या हो जाएगा और question और कारण के माधियम से बताना है आपको कि मैले कपड़ों से सरलता परो तेल गर्ध को निकाल क्योंकि क्योंकि कारण है तो आप यहाँ पर हमेशा बैब बताती हूँ शब्द को जबी भी कारण होगा तो यहाँ पर आप क्योंकि यूज करेंगे क्योंकि अब मार्चित जल का प्रिष्ट तनाव सर्फिस तनाव कहते हैं सर्फिस तनाव को बढ़ा देते हैं अब right answer आर ए का सही ब्याख्या करता है ए तथा आर दोनों गलत है आर ए की सही ब्याख्या नहीं करता है ए और ए सही है परन्तु आर गलत और last है ए गलत है परन्तु आर सही सबसे मेल बात की options अगर आप नहीं भी देखें तो question के थूँ आपको यह चीश समझना पड़ेगा कि जो app-march up होता है वो क्या होता है अपाख ज DD, जो आपके कपड़े को साफ करते है अपो मार्जुब जैसे कि आपका सवाप्षीग स्वाड़ हो गया ना washing powder मिरमा, वो सारी चीश्जे आपको aप gdzie काम आती है और अप्मार्जुब जाल चोड़े ले कप्रेग पुरोग ते आंसर हो जाएगा 1 का सही जवाब जो होगा वो option C होगा A सही है पर तो R गलत है क्योंकि अपर मार्चिक जो होते हैं वो प्रिस्ट तनाव को बढ़ाते नहीं है प्रिस्ट तनाव को surface tension को कम करते हैं जिसके वज़र से क्या होता है कि वो जल में घुल जाता है आसानी से और एक अपर मार्चिक जो होते हैं वो मैले कपड़े को जो भी डस्ट या तेल या जो कुछ भी लगा होता है उसको आसानी से रिमूफ करने में निकालने में सही होग देते हैं ठीक है वेरे गूट सभी का right answer आ रहे है 1 का अच्छा A बोल रहो आप लो A नहीं होगा बच्चे C होगा ठीक है चलिए दूसरी कोर्शन पर आते हैं कोर्शन नंबर टू है निमने लेकिन कथनों में से कौन सा सकते है इसमें सही कथन को बताना है कि कौन सा right question option से डी डी टी एक रोगार नाशक है जो आपके बहुत बार एक्जाम में पूछा हुआ है ठीक है टीजी टी का त अथा है SSD एक विशाड़ नासक है इसमें राइट आंसर बताना है question number two का first right answer जल्दी से दे दिजे question number two का सही जवाब क्या होगा two का right answer बताना है answer कर दिजे जल्दी से सभी लोग और एक बार station को like और share जरूर कर दे क्योगी काफी दिन बात हम लोगा से मिल रहे हैं तो बहुत लोग को notification भी नहीं मिल पा रहा होगा चीक है अनुपन वर्मा दो कसी बिल्कुल सही है कि यहाँ पर पूछा गया है कि इन में से कौन सा सकते है तो इसका right answer क्या हो जागा क्योंकि यह यहाँ पर RDX एक बिसफोटक है आप लोग बार बार देखे होंगे सुने होंगे कि RDX क्या होता है बिसफोटक है जिसे बं बार देखे होते हैं उसमें नुज में रता है RDX यहां से इतना किलो RDX पकड़ा गया तरीके से तो यहां से क्या है एक बिसफोटक है तो यह इसका right answer हो जाएगा बाकी सभी यहाँ पर गलत है आपको यहाँ पर सही करना होगा कि DDT एक रोगाड़ ना सक है या फिर कीट ना सक होता है आपको पता है इस तरीके से आपको कुछ मेहनत खुद से भी करना होगा ठीक है तो यहां पर right answer हो जाएगा सी आगे बढ़ेंगे दूद उदाहरड है किसका उदाहरड है एक सुलसी का पायस का एक निलंबन का एक सेन का आसर कर दिजी question number third का right answer क्या हो जाएगा इ चोड़े बच्चे जब पैदा होते हैं तो जो बोले जाता है माग का गाठा पीला दूद उनके लिए कोले स्कूर उसमें पाया जाता है जिसके वजल से उनके लिए वही संकूर आहार होता है जिसमें आपको उसके आलावा वाटर की भी ज़र्वत महीं पड़ती है यह सब थर्ड का आ रहा है आँसर दूद फेल है थर्ड का बिलकूल असर से यह क्या है यह दूद एक क्या है क्मने टो अन्मल का रही है इक 80 भी नहीं है अवर फिल से मीन पूचा जेए नको याद रखन न है कि ऑ स्नृड्क waveform है ठीक्डार नहीं है राट रॉक्श्सर अगनासे को पाचक रस के उत्पादन के लिए उत्तेजित करने वाला हार्मोन निम्न में से कौन सा है अब अगनासे ग्लाड्स जो आप पढ़ते हो ग्लाड्स के टाइप आफ ग्लाड्स कितने होते हैं मैं आगादसे है अब अगनासे में पाचाक रशत के उत्पादन के लिए जो पाचाक रश your time के लिए sensory करने यहां पर 4 का सही जवाब बताना है आपको ठीक है यहे एक क्या है पहले चीज तो आपको याद रखना है सिंक्रिटीन क्या है एक हार्मोन है हार्मोन है और यह किस टाइप का हार्मोन है तो उत्तेजक है उत्तेज़क यानि स्टुमलेस हार्मोन है जो स्टुमलेट करता है तो यहाँ पर याद रखना है कि अगनासे में यह जो कोशिन थे कि अगनासे के पाचिक रसके उत्पादन के लिए उत्तेज़ित करने वाला हार्मोन कौन है यह सिक्रुटीन जो है वो पाचिक रसको उत्ते प्रिक्षड की बात की जारी तो यहां पर परिक्षड के लिए खादे पदातों की परिक्षड के लिए निमनलिक्षड में से कौन सा प्रिक्षड होता है स्वोडियम, कार्बोनेट, एसी टिलीन, बेंगोईक अम या फिर स्वोडियम, क्लोराइट पढ़ा-पढ़ के आंसर दीजिए, राइट आंसर क्या होगा इसको फोन में सही आरहा है, चीक है, मैं भी आपको कमेंट्स पोन से देख पाए हूं, तो बिलकुल उस राइट है, इसमें सही आरहा है, सारी चीजिए चलिए 5 का आंसर क्या हो जाएगा कुशन नंबर 5 का राइट आंसर है आप सभी ने पढ़ा होगा कि बेंजोई कामले के द्वारा हम खादिक पदार्थों हो काफी टाइम तक संदक्षित कर सकते हैं उसको प्रिजर्ब करके रख सकते हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा बेंजोई कमले इसका सही जबाब होगा सिस्क पे आते हैं रेफ्रिज रेटर में थर्मो अस्टेट का कारे क्या होता है बिल्कुल सही है नीतो यादो सुसिला सेही वेरे गुड सभी का राइट आंसर आ रहा है आर्थी, मिस्र, सनी, SS, सोनम, पांडे, वेरे गुड बच्चे चलो आगे कुशन ने नेक्स पुड रेफ्रिज रेटर में थर्मो अस्टेट का कारे क्या होता है थर्मो अस्टेट के बारे में कई बार आप से पूछा गया है तापमान को कम करना इसका काम होता है हिमायन ताप को बढ़ाना होता है या फिर थर्ड की बात करेंगे कि एक समान तापमान को बनाए रखना या फिर गलांक को घटाना आंसर कर दीजे राइट आंसर क्या होगा ठीक है रेफ्रेजरेटर में थर्म स्टेट का कारी क्या होता है question number next का right answer आपको बताना है whatever से आज़र कर दीशे 6 का सही जबाब क्या होगा 6 का right answer is 3 एक सामान तापमान को बनाया रखना थर्म स्टेट ही बोलते हैं इसको यानि इसका काम तापमान को बढ़ाना या घटाना नहीं होता है वो तो आपका regulator उसमें रहता ही है लेकिन एक सामान तापमान को बनाया रखने के लिए जिस जिसका प्रयोग किया जाता है इसको बोला गया है थर्म स्टेट तो कभी भी आपसे ये पूछकर सिर्फ ये भी पूछ दे कि थर्म स्टेट का काम क्या होता है तो आपको ये बताना होगा कि थर्म स्टेट का जो काम होता है वो तापमान को मेंटेन करके रखना इसका most important काम होता है So right answer is option C यहाँ पर हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 7 पर माना सरील में सबसे छोटी ग्रंथी कौन सी है सबसे बड़ी सबसे छोटी सबसे ज़्यादा जो हार्मोन का स्वड़ करती है इस तरीकी कि बड़ी छोटी ज़्यादा वाली चीज़े आपसे ज़्यादा तर पूशी जाती है तो answer करते है question number 7 का right answer क्या होगा 7 का सही जवाब बताना है आपको answer करिए सब भी लोग question number 7 का right answer क्या होगा adrenal है, thyroid है, pancreas है या pituitory है आपको पते हैं यहाँ पर right answer क्या होजाएगा option D pituitory gland थी है, pituitory gland है यह सबसे छोटी gland है तो यह आपको याद रखना है question number 7 का right answer very good, सभी का answer आ रहा है D, बिल्कुल सही है, pituitory gland जो सबसे मानो सरीर की सबसे छोटी gland है, यह भी याद रखना है human body की है next है enzyme मूलता क्या होता है मूलता, मतलब उसका जो basic है, fundamental है basically क्या है, what is enzyme तो आपको answer देना होगा right answer वसा सरकरा protein या फिर vitamin answer दीजे, question number 8 का first right answer किसका आ रहा है मैं देख पा रहे हूँ, आप सभी का answers पढ़ा-फ़र से answer करें, question number के साथ आप लोग answer mention करें, आप सभी से request क्यम रादव कुमारी C, आप question number के साथ answer को mention करें, 8 का C आ रहा है answer, very good, first right answer अनुपमा वर्मा, very good अनुपमा, यहाँ पर C आ जाएगा कि जो enzyme होते हैं, वो basically क्या होते हैं, protein होते हैं और protein का सबसे smallest molecule क्या होता है, जल्दी से वसा का हो गया, protein का और carbohydrate का, right answer यहाँ आपर, protein था, next निम्नलेकित में से कौन सा कठोर्तम धातु है, कठोर्तम धातु आपको बताना है, चीक है answer बेदीशी जल्दी से, आपने carbohydrate का पढ़ा है न, कि glucose उसका सबसे smallest, जो कह सकते हो molecule smallest unit होता है वैसे ही protein का, क्या बता है, aminoamins जो होते है वो protein के सबसे smallest molecule होते है, या smallest unit होते है smallest unit का मतलब होता है जिसको सबसे सरल्तम गिंदु में सरल्तम चीजों में तोड़ दिया जाए उसको कहते smallest molecule, right तो यहाँ पर answer क्या होगा answer करें next का, निम्नलेकित में इसे कौन सा कथोर्तम धातु है धातु पूछा है, और कौन सा धातु सबसे कथोर्तम धातु hardest metal पूछा है, answer कर दिजिए आप सभी लो, question number next का यानि 9 का right answer क्या होगा पड़ा पड़ से बताईए question number 9 का right answer platinum आ रहा है C, बिल्कुल, very good platinum इसका right answer है बहुत लोग लगा के आजाएंगे एक बर ऐसी क्या था interview बगेरा में पूछ दिया गया था कि एक किलो लोहा और एक किलो रूई में से सबसे हलका कौन सा होता है सबसे भारी कौन सा होता है तो जो लोग थे वो लोहा बता के आ गया है ना तो कुछ चीजे ऐसे भी आपके interview बगेरा में पूछ जाते जो आपको immediately response करना होता है ठीक है और यह जो लोहा और भारी और हिलका वाला जो चीजे हैं वो इस्तुमलेस का काम करता है हमें response देने के लिए कि हम जल्दी से बता दे कि लोहा भारी है तो लोहा ही होगा तो यहाँ पर right answer आपको बताना है next question number 9 का platinum बिल्कुल सही है आगे बढ़ेंगे next question पे 10 पे आते हैं निम्नलिकित में से कौन सी धातों किसी नगर की वाईफ हो जहां बहुत अधिक संख्या में motor कारे आदी को प्रदूशित करती है उसको क्या कहते है आंसर देजी जी कैडमियम कहते है क्रोमियम होता है सीसा या फिर तांबा फ़र तांसर करें question number जब आप management का परिवार और आवास वाला chapter पढ़ते हैं वहां पे आपको कुछ segment society साइटी के बारे में दिया होता है जहां पे आपको पॉलुशन भी चाप्टर है वहां से ऐसे questions आ जाते हैं चीक है तो कभी भी questions आपको deal करो na questions को solve करो तो ये भी देखो कि ये किस topic में हमारे fit हो रहा है कि ये है तो पढ़ पढ़ते दिमाग वहां पे काम करना चाहिए ये कौन से topic है किस part की किस unit में आएगा तो इसके थोड़ा सा अपको और भी easy हो जाएगा पढ़ने में आंतर करें question number 10 का right answer क्या होगा 10 का right answer सीसना इसका सरी जवाब है सीसना जब हम pollution की बात करते हैं बहुत सारे टाइप के pollutant की बात करते हैं pollution की बात करते हैं air pollution हो गया noise pollution हो गया यह सब टाइप की pollution होता है जब आप देखतें सहरों में ज्यादा तर क्या होता है नगर की बात की गई है नगर का मतलब होगे सहर में जो वाइव को जहां पर बहुत अधिक संक्या में मोटर कारे होती है वहां पर प्रदूश्चित होता है उसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टे रोल होता है उसमें जिसको कहते है जब आपको पॉलुशन में जाये तो वहां पर आप गलब्स कह रहे हैं मास्क मगरा पहन के क्यों क्योंकि यह जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं चीक किये यह और की साथ मिक्सट कर आपके स्वोषन कृया सुसल करें और आपको क्या करते हैं रोक से अलग-अलग रोग से ग्रशित कर देते हैं तो यहां पर राइट आंसर हो जाएका सीसर नेक्स्ट है कोशिन नमबर 11 निमनलिकित में से कौन एक कीट के सरीर से निकला सुराव है ये तो बच्चे बहुत बार पढ़े होगे अब ये मत पूछता है कि ये कोई से सिग्मेंट में फिट बैठेगा माम क्योंकि ये टेक्स टाइल में जब आपरेशन पढ़ते हैं तो वहाँ पर आपको ये कोशन मिल जाता है चीक है? आंसर दे दो जल्दी से स्वीमा मोर है स्वीमा जी आज बहुत दिन बाद हम लोग दो तीन दिन का गैप हो गया था क्लासस में सेड्यूल थोड़ा सा क्योंकि ओफ-लाइन बैठेशस भी स्टार्ट हो गया अप्लिकेशन पर तो उसमें थोड़ा सा टाइम ज्यादा लग जह रहा था इस बज़े से क्लासस अब दो तीन दिन नहीं हो पाई तो UGC.net और TGT PGT सभी के अप्लिकेशन पर बैठेशस स्टार्ट हो चुके हैं तो वहां भी आप जोइन कर सकते हैं तो यहां पर एक दो दिन का गैप हो जाता है जनरल यह अगर देखें तो ठीक है और इसलिए आपका तो तीन दिन जो गैप हुआ है तो मैंने सोचा कि क्यों न आपके गैप को मेंटेन किया जाए इसलिए 10 और 20 नहीं टोटल 50 कोशन के थूँ आपके साथ मिले हुए हैं चीक है आंसर करते रहे हैं आप सभी लोग नेक्स कोशन का राइट आंसर क्या होगा कोशन नमबर 11 इसमें कौन से एक सरी से निकला स्राव है मोती, मूंग, लाख या फिर गून कोशन नमबर 11 को राइट आंसर क्या हो जाएगा लाख होता है जिसके द्वारा इससे बहुत सारे चीज़े निर्मित कि जाती है ठीक है लाख अब यहाँ पर देखो गूंद मूंग, गूंद क्या होता है यह पेड का एक पेड के द्वारा निकलता है पौधे से कोशन निकला हुआ जिससे आप रेशम प्राप्त करते हैं यह अलग चीज़े लाख अलग है ठीक है अगर यहाँ पर है तो यहाँ पर यहाँ पर राइट आंसर होगा अगर इसका राइट आंसर है नेक्स है कारिका कि आप सोच रहोंगे यह तो क्षक्य करते हैं तो उपके पूछा था ना या दोगा आपको पिछले बार टीजी टी में ही पूछा था कि जो कहारे नियूंतम मापक है आधुनिक टाइम में वो कौन सा है तो पात्वी चार्ट वगरे जब पढ़े थे हम लोग अभी अप्लिकेशन पर पढ़े हैं तो वहाँ पर डिटेल सारे यूनिट्स को हमने देखा था और पढ़ा भी था आप लोग में से कुछ बच्चे जुड़े होंगे तो उनको पता होगा यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जागा कारे का मात्रक के बारे में बताना है जूल, निट्रॉल, वाट यर डाइन या आपसे एंटी ग्रेड के एक्जाम में भी अल्रेडी पूछा हुआ कोश्चन है चीक है? आंसर करते रहें, सभी लोग व्रॉश्टन नॉमबर ट्वैल का राइट आंसर क्या होगा? ट्वैल का राइट आंसर आपको बताना है क्योंकि जूल यहाँ पर राइट आंसर हो जागा और कारी का मात्रुक क्या है जूल कभी कभी आपको और भी चीजे यहां पर मिल जाती है कि कारी का मात्रुक या फिर एक बार आपसे पूछ लिया था कि उर्जा का मात्रुक साथ आपसे पूछाता है ना उर्जा का एनर्जी का तो वो भी कुछ-कुछ ऐसे योनिट से जो आपको याद रखना है एक्जाम के लिए ठीक है, नेक्स आते हैं कुशन नमबर 13 पे पोलियो का वाइरस सरीर में प्रवेस करता है किसके थूप प्रवेस करता है अब देखो पोलियो से तो आपको एक बॉक्स बनाके जहां भी आप मोर्स प्रिपेर करते हैं वहाँ पे एक बॉक्स बनाएए पोलियो से रिलेटेट सभी चीज़ के पोलियो का वैक्सिन कब बच्चे को लगाया जाता है पोलियो के सुरुवात कब हुई, पोलियो के जो टीका है, उटका नाम क्या है, पोलियो मुक्त कौन-कौन से कंट्री है, लेटेस्ट कंट्री कौन सा पोलियो मुक्त हुआ है, पहला कौन हुआ था भारत का क्या रोल है, तो ये कुछ 8-10 पॉइंट है ये आपको खुद से प् जल से होता है, मच्छर की काटने से नहीं होता है, MALERIA होता है, ठूक का मतलब हो गया, कि जब आप संक्रमित है, तो जूबी वाहक होंगे, वह कितारू, बिशारू जो होंगे, वह थूख के माध्यम से हवा में मिट्स होकर, कहीं भी किसी को संक्रमित कर सकते हैं, वह इन गोज चीज़े हो जाती है, अब यहां पर दुशित भोजन और जल, अब देखो, पॉलियू भी दुशित भोजन और जल से होता है, प्रिपीस एर की बात करें, आपसे हैजा भी पूछ लिया था बच्छे, कि हैजा किसे होता है, तो उसमें दो आप्षन था, एक था दुशित करता है कि हैजा दूसित बोजन और दूसित जल से होता है बहुत टाइम तक यह डिवेट भी रहा कि कमिशन को दो नहीं आंसर को मानना चाहिए लेकिन जो मुझे मेरा observation है कि उन्होंने जल को क्यों माना भोजन को क्यों नहीं माना consider किया तो एक चीज़ आपको यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना होगा कि जो भी चीज़े हमारे सरीर में बहुत ही quickly मिल जाता है जो हमें तुरंट energy या सारी चीज़े प्रवाइड करता है उसको जादा हम consider करते हैं जैसे बोजन और जल बोजन क्या है बोजन नाम सी लग रहा है एक फोस भी हो सकता है द्रवित भी हो सकता है लेकिन जल तो as a liquid ही आप प्रेयो करते हैं तो यहां पर दो चीज़े हो जाती है कि जब आप liquid के रूप में कोई भी पदार्थ लेते हैं और उससे हमारी थकान इमीडियेटली दूर हो जाती है तो यह एक बहतर एक्जामबल आप इससे कनेक्ट कर सकते हैं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा यहां पर दुशित भोजन और जल ठीक है लेकिन दोनों में कभी भी आपसे पूछा जाए को आप liquid को ही कंसिडर करेंगे नगी ठोस पदात को क्योंकि वह liquid से बाद में वह सरीर में हमारे मिक्स होगा और हमारे पाच्पिन क्रिया में ज्यादा देर में वह कहते हैं जो हमारा स्मॉल एनस्टाइल है वहाँ पर आपकी भोजन तीन गहंते तक स्वोड रहते हैं तो लेकिन liquid वहाँ स्वोड नहीं होते हैं यह भी आपने पढ़ा होगा तो यह सारी सीज़े भी आपको ध्यान में रखना है ठीक है तो यहां पर आप दीच बीच में देखे होंगे कुछ करेंट के कोशन भी जो कि लेटेस्ट है वो उसका भी आप आंसर करते रहे हैं वो आपके लिए बहतर ह होगा की कुछ करेंट भी आपसे लेटेस्ट वसका तैयार होते रहेगा ठीक है सापेक्ष आदरता नज आपी जाती है पड़ा पड़ से बताएं, question number, protein का right answer बताना है, protein का right answer, hydrometer, सुधा सर्मा, protein का B, बिल्कुल right answer है, सुधा, अब यहाँ पर B, answer is, hygrometer, आधृता की बात की जाने, सापिक्ष आधृता, यानि की relative humidity, आप पूछेंगे relative humidity क्या है, is the part of water का जो हम अलग-अलग types परते हैं, जहाँ पर water को gas के form में परते हो, solid form में परते हो, पूछा भी जाता है आपसे, कि जो बर्फ होता है, solid form होता है, वो इस तरीके से वो carbon dioxide का, solid form होता है, आप ऐसे consider करते हैं, वैसे relative humidity है, यानि कि जग हम किसी सीज में एक आधृता को साफिक्ष यानि उससे match करते हैं, कि इस वायू में कितनी आधृता है, और दूसरे वाले में कितनी humidity है, यानि कि जग हम air से compare करते हैं, या फिर आप ऐसे भी क करते हैं, यानि कि साफिक्ष के बाद करते हैं, अलग-अलग चीजों में, चीक है? झाल झाल हालो हालो हाई तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा हाइगरो मीटर आपके अवास की जो इश्यू थी आई वोप आप सॉल्ब हो गया होगा चीक है चलिए आगे बढ़े नेक्स कोश्चन पर 15 पर आते हैं कोश्चन नंबर 15 का राइट आंसर आपको बताना होगा पैथोजीन जो सामान जो काम के लिए उत्तरदाई है अब आपको बताना है कि इसमें राइट आंसर क्या होगा और ये भी वाइरस क्योंकि इसे पूछा हुआ कोश्चन सा अल्रेडी है तो यहां भी आपके लिए इंपोर्टेंट है तो वाइरस को छोड़ना नहीं है जिसे वाइरस लोगों पर हमला कर रहे हैं आपको वाइरस के सारे टॉपिक को कम्प्लीट करना है अच्छी बात है चले इतने दिनों बाद आई मैम क्या हो गया था हुआ कुछ नहीं का सीमा जी बस सोच रहते हैं कि आप लोग याद करें तो मैं आ जाओं आपने याद किया और मैं आगी ठीक है चलो आगे आंजर करना है 15 का राइट आंजर क्या होगा 15 का तो यहां पर देखो जो पैथोजीन है पैथोजीन जो समाने जुखाम के लिए उत्तरदाई होई यह रीनो वाइरस के द्वारा होता है ठीक है रीनो वाइरस इसका राइट आंसर हो जाएगा अब यह याद रिखना कि पूस देगा कि रीनो वाइरस जब आटक करता है तो कौन सी प्रॉब्लम्स होती है तो आपको यह नहीं करना है कि जो अभी कोरोना वाइरस वाला सिंटम्स नहीं बताना है इस वाइरस में क्या होता है समाने रूप से जुखाम होता है जो समाने तो जुखाम अगर किसी को हो जाए तो आप कह देना कि रीनो वाइरस है ठीक तो रिनो वारस से भी हो सकता है तो नेक्स्ट आंसर इसका हो जाएगा option B, 16 प्याते हैं सुक्ष में जिवाडू बैक्टिरिया को देखा जा सकता है किस से देखा जा सकता है, micro-easphopic bacteria can be seen in किसे सीन किया जा सकता है, आंसर देना है आपको फटाबर से आंसर दिजए 16 का खाली आंकों के द्वारा कंपाउं दुर्बिन के द्वारा या फिर हैंड लेंस के द्वारा या इलेक्ट्वान खुर्द बीन के द्वारा खुर्द बीन नहीं दुर्बीन होगा ये ठीक है आंसर करें question number next का 16 का बताना है यहाँ पर ये दुर्बीन है ठीक है दुर्बीन होगा ना के खुर्द बीन होगा तो इलेक्ट्वान दुर्बीन के द्वारा आंसर कर दिजए question number 16 का सही जबाब बताना है तो इसको सुक्ष्म जो जिवारु वैक्तिरिया होते है उनको दुर्बीन में भी ना कई टाइप के दुर्बीन होते है ना माइक्रोस्कोप कई टाइप के माइक्रोस्कोप होते है तो compound दुर्बीन के द्वारा compound microscope के द्वारा यहाँ पर राइट है compound microscope के द्वारा देखा जा सकता है so right answer is option B चले next question पर आएं question number next को देखेंगे discuss करेंगे 17 पर द्विस्टी पटल रेटीना पर जो शित्र बनता है वो क्या बनता है या जो भी हमारे रेटीना पर शित्र बनता है वो किस तरीके का होता है इसके बारे में बताना है वो वस्तु के बराबर होता है और शीधा होता है आंसर कर दिशी question number next का 16 का 17 का right answer क्या है question number 17 का right answer बताना है आपको 17 का right answer अब यहाँ पर देखो जो द्रिस्टी पटल रेटीना है रेटीना पर इमेज बनता है वो क्या होता है C आपसर सही होगा वो वस्तर से छोटा होता है वो उल्टा दिखाई देता है तो question number 17 का right answer क्या है C इसमें होगा अब यहाँ सदे को questions कौन कौन से पूछे जाते है एक तो रेटीना से पूछा जाता है दूसरा आपका एक lenses होते है उसके बारे में questions आपसे पूछे जाते है ठीक है फिर lens के थूँ आपको बहुत दो तीन points याद रखना है आइस से related यहाँ पर जब आप vitamin A पढ़ना कि vitamin A की कमी से कौन कौन से रोग होते है उसके sequences आपके UGC net के exam में पूछे जाते है कि पहले क्या होता है फिर बाद में क्या होता है so last stage क्या होता है vitamin A की कमी से और जब वहीं पर पढ़ना ए तभी आप ये point भी note कर ले न box बनाके note करके तो ये सारी चीज़े भी आप साथ ही साथ यहाँ पर notes भी prepare करते रहोगे ठीक है फोलियों का टीका सबसे पहले तयार किया किसने तयार किया पाल एहर लिच ने, जोन सॉल्क ने, लुईस पैस्टर ने, जोसेफ लिस्टर ने राइट आंसर क्या होगा? question number 17, 18 का राइट आंसर बताना है आपको 18 का सही जबाब क्या होगा? अब यहाँ पर आपको पता होगा जोन सॉल्क जो की बहुत famous नाम है बहुत बार आपसे पूछा भी गया है one day exam के favorite question है यूँ कहो तो TGT का महतुपूर question है यह ठीक है या फिर DSSB में बहुत बार पूछा हुआ है तो polio का टीका सबसे पहले तयार किया था? जोन सॉल्क ने, इसमें और कुछ जानने वाली चीज़ नहीं है कि polio अभियान भारत में कब सुरू किया गया? इन दो question का answer आप पड़ा फट से comment section में दीजिए तब तक हम लोग next question को यहाँ पर discuss करेंगे धूप के चस्पमे की power होती है जो धूप में चस्पमा लगाते हैं बहुत लोग जो hero या heroine बनते है ब्लैक ब्लैक चस्पमा लगाते हैं हमारे यहां बहुत लोग लगा के आपके देखो गया जैसे थोड़ी धूप होई नहीं कि काला चस्पमा निकल जाता है ठीक है? लोगों का तो यहाँ पर इसका right answer बताना है आपका कि उसका जो power होता है black चस्मे का ब्लैक चस्पमा यह दूप का चस्पमा ठीक है? दोनों एक ही चीज़ है तो यहाँ पर right answer बता दीजिए फटा फट से इसकी power क्या होते है? 0 adapter होती है 1 adapter होती है अब यहाँ पर एक चीज़ आपको समझ में आज आने चाहिए कि जो adapter है वो power का measurement है ठीक है? अब यह बताईए कि इसमें क्या होगा? right answer क्या होगा? answer करिए फटा फट से question number 19 का सही जवाब आपको बताना है 19 का right answer क्या होगा? obvious ती बात है धूप का है power order कोई लेना देना है नहीं as it is आपके आँखोख पे कोई effect ना आए इसके लिए जीरो डायोप्टर इसका right answer हो जाएगा option A सही जवाब है ठीक है? चोले answer करते रही है बिल्कुल question number next को दक्षिर पूर्वी ACS भालत को बर्दोजर 14 में पोलियो मुक्त गोशित किया गया वादी का बतारी है ठीक है next का आते है question number next पे 20 पे latest का बताना latest का एक बार सर्ज कर लेना I think अफरीका का कोई country है एक बार देख लेना उसको latest data भी आप तयार कर लेना ठीक है? कि अभी हाल फिलाल में कौन पोलियो मुक्त गोशित हुआ है पहला वाला पूस लेता है भारत के sense में पूस लेता है और फोलियो का टीका किसने बनाया? फोलियो का खुरा कब दिया जाना शेही? पांच शेक उसन से जो आपके पोलियों से पूछे जाते है फिरदर की धड़कर नियंतित करने के लिए निमन में से कौन सी खनीज आवस्तिक है? फिरदर करने के लिए कौन सा इसमें कारगर है? आंसर करते हैं जल्दी से अब यह मत कहते हैं कि मेरा तो कोई और ही है जो हिरदर के धड़कन को नियंतित करता है तुकि ऐसे चीज़े होती भी है तैक्ट भी है लेकिन यहाँ पर चुकि अपसोस की बात है कि मिनरल स्कूस दिया है बट चीज़े वही है आंसर कर दो जल्दी से पढ़ा परते आंसर कर दो कुर्शन नंबर 20 का राइट आंसर क्या होगा पोटासियम इसका सही जवाब है अब स्वोडियम मत कर देना स्वोडियम से क्या होता है आपकी जो हरदर के धड़कन है वो तेज हो जाती है या पिर कह सकते हैं यह बीपी के लिए जब हम करते हैं जब हमारा बीपी डाउं होता है तो आप देखे होंगे डॉक्तर सजेस्ट करते हैं कि आप नमक और चीनी का गोल पी लिजए ताकि आपको ब्लड प्रेशर सही हो जाए तो सोडियम ब्लड प्रेशर के लिए होता है है उसको कंट्रोल करने के लिए कभ होता है बीपी कभ होने पर दिया जाता है ठीक है डीपी कभ होने पर सोडियम दिया जाता है नमक दिया जाता है यहां पर राइट आसर होगा इसका सही जवाब है आगे बढ़ेंगे next bit, 21 पर अब यहां पर सुची 1 को 2 से match करना है आपको malaria, malaria, encephalitis और leukemia यह questions बच्चे वर्ल एक्जाम, वर्ल लाइनर में बहुत बार पूछा हुआ कि leukemia क्या है और malaria किस से होता है इस तरीके से questions आपके अलग-अलग पूछे जाते हैं लेकिन यहां पर क्योंकि मैंने सोचा कि 4 चीज आपको एक जगा पर मिल जाएगा बैस दा फॉलोइंग के तुरू तो यह जादा ही बहतर आपके नूर्स बन पाएंगे तो यहां पर 20 का answer आपको करना है question number 21 है 21 का उपर का मैं height कर दे रहे हूं क्योंकि उपर सिर्फ यह एक match करिए है न सही सुमेलित करिए तो यहां पर right answer क्या हो जाएगा फट आपर से answer कर देशे question number 21 का right answer क्या होगा अब यहां पर देखो malaria क्या है जग तो को सिका है इसका first का हो जाएगा क्योंकि आपको पता है कि जब malaria होता है तो आपको बोला जाते है कि blood का ज्यास कराई यानि कि blood में जो sense होती है उसे तो ही malaria का पता चल पाता है कि malaria है या फिर नहीं है तो अगर हम A के साथ eliminate करें चीजों को तो A का अगर हम 4 देखते हैं तो option यह मिलता है और दूसरा यह that mean कि यहां पर हम और क्या कर सकते हैं कि यह C और B को eliminate कर देंगे यानि यह दो तो होगा ही नहीं यह तो A हो सकता है या फिर D हो सकता है यह पहले कि थूँ आप ऐसे ही eliminate करें के questions को अब दूसरा आता है fine area क्योंकि यहां पर fine area दिया हुआ है और fine area किसे होगा लश्टी का तकर यहां पर आप बोल लेंगे लाज जो mode होता है mode होता है उसके दूर्व होता है तो यहां पर D का option हो जाएगा तो यहां पर option एक मिल भी चुका है, आपको D option तो 2 का हो जाएगा C, यानि की C कहाँ पे इनसे platis हो जाएगा, मस्तिक से related है, leukemia आपका हो जाएगा, बोन मैरों अस्ति मजजा से संबन देते हैं, बोन मैरों को ही अस्ति मजजा बोलते हैं, तो ये आपको याद रखना है, इस तरीकिस से आपको eliminate भी करना है, और चीजों को समस्ते हुए भी चलना है ठीक है, आंसर कर दीचे, D answer इसका प्रही हो जाएगा, 21 का option D next, 22 में देखते हैं, कच्छी चीनी को रंग विहीन करने हैं, तो जिस चारकूल का प्रियोग किया जाता है, वो क्या है? कच्छी चीनी को, रंग विहीन करने के लिए जिस चारकूल का प्रियोग किया जाता है, वो क्या है? जो आप original चीनी देखते हो न, जब आप शॉप पे जाते हो, जितने महने चीनी खरेदोगा, उतना सफेद मिलेगा आपको, लेकिन रियल में अगर चीनी जो ओरिजनी बनता है, तो वहाँ पर चीनी भी अलग-अलग टाइप से बनता है, गन्ने से बनता है, चुकंदर का बनता है, अलग-अलग चीजों से बनता है, यहां पर बात करते हैं कि कौन सा चार्पूल का प्रियोग किया जाता है यहां पर यानि चीनी को सफेद दिखाने के लिए आप ऐसे भी इसको समझ सकते हैं लकडी का चार्पूल, चीनी का चार्पूल, एनिमल का चार्पूल, नारियल का चार्पूल 22 का राइट आंसर क्या हो जाएगा आंसर कर देशिए पड़बर से आंसर करें कोशिन नमबर 22 का राइट आंसर आपको बताना है 22 का right answer क्या हो जागा अनिमल का चारकुल अब चारकुल आलागला टैट के होते हैं लेकिन चीनी को साफ करने के लिए या कह सकते हूं चीनी को सुन्दर दिखने के लिए सफेद चमकीला देखने के लिए अनिमल चारकुल का प्रियोग किया जाता है ठीक है आगे बड़े next question पे 23rd पे आते हैं पाइरो मेटर निमनल कित में किसको नापने के लिए लाया जाता है प्रियोग किया जाता है पाइरो मेटर की बात की जा रही है आंसर दे दीजे जल्दी से पाइरो मेटर का किसके मापन हेतु प्रेयोग किया जाता है आप्शन से वायूदाप, एर प्रेशर आधरता, हुमेडिटी, उच्छ तापमान हाई टेंप्रेशर यह भुकम्प की तिब्रता यानि अर्थक्विक, इंटेंसिटी आंस्टर कर दिजिए जल्दी से कुश्चन नंबर 23rd का आप सभी को पता है आपका जो भी गैप हुआ है तीन-चार दिन यहाँ पे कवर करेंगे, तोटल 50 कुश्चन को डिस्कुस करेंगे, पड़बर से आंसर कर दिजिए आप सभी लोग थोड़ा से स्फिर्ड ली आंसर करें 24rd का राइट आंसर क्या हो जाएगा 23rd का सही जबाब क्या होगा उच तापमान को High Temperature को नापने के लिए Pyrometer का उपियोग किया जाता है वायू दाब को नापने के लिए बहुत बार आपसे पूछा हुआ है तो दो चीज़े होते हैं एक तो एर का मुवमेंट होता है यानि हवा की तिबरता अलग होता है आप कमेंट चेक्शन में बताएंगे कि हवा की तिबरता किससे नापने जाती है और वायू दाब यानि एर का प्रेशर जो होता है वायू मीटर से आपको पता ही होगा अलड़ी एक्जाम में आया हुआ है तो यहाँ पर दोनों चीज़े अलग-अलग है इसको याद रखना बैरो मीटर से वायू का दाब और यहाँ पर उच्चिताप माल मापा जाता है पिससे यहाँ पर आपको सुची 1,4,2 से मैश करना है फटा-फट से करनेंगे यह बहुत बार आपसे पूशा हुआ है 16 सप्टमबर प्रेवियर्स एर कोशन्स में ही आपको मिल जाए कब वन लाइनर कॉम में TGTE होम साइंस के एक्जाम में ठीक है ठीक है अब कोई के पृति कह रही है शाका हारी को चीनी चीनी भी खानी चाहिए माम सोच लो आपके हाथ में डिसीजन है अब अनिमल चार्कॉल का प्रेव किया जाते है इसको सुद्ध करने के लिए आज के बाद मत खाना ठीक है तो खा भी सकते हो मैं मना नहीं करूंगी और मैं रोपूंगी भी नहीं और मैं कहूंगी भी नहीं आपके उपर डिपेंड है हम सिर्फ यह बता सकते है कि इसमें अनिमल चार्कॉल मिला जाता है ठीक है आंसर कर देशिए पुश्यन नंबर 24 का राइट आंसर क्या होगा 24 का सही आंसर आपको बताना है यहां पर देख लेते हैं सबसे पहले हैं विश्व तपिदिक दिश्व अभी अभी की लेटर्स की बात करेंगे 8 दिवस जो कि मिलाए गया है 1 दिसंबर को तो यहां पर B का आंसर हो जागा और अगर देखेंगे बच्चे B के आंसर में अगर बड़े को लगता है कि बहुत बड़ा है बहुत टफ है लेकिन छोटा सा क्लू अगर आपको मिल गया तो इसनी हो जाता है को जाता है तो यहां पर क्यूंकि 8 दिवस अब हो सकता है आपसे 8 दिवस का थीम भी पूछ ले तो यह आपका एक्स्ट्रा नॉलेज है जो आप तयार कर सकते है खुद से बिश्वत अप्पेदिक दिवस क्या हो जागा A का आ जागा 4 यहां पर यानि कि बिश्वत अप्पेदिक दिवस 26 मार्च को 8 दिवस हो गया 1 दिसंबर को कुछ निवारण दिवस आपसे पूछ लेता है 2 कसी यानि कि 30 जनवरी को और अंतरास्टी ओजोन दिवस जो कि बार-बार आपसे पूछा गया है 16 सेप्टमबर इसका राइट आंसबर हो जाएगा Option A यहाँ पर करेक्ट आंसबर हो जाएगा नेक्स थाइमीन क्या है थाइमीन को क्या कहते है जैसे आप पढ़ते हो ना बिटमिन A, B, B कॉंप्लेक्स और यह सारी चीज़े तो आपको इसी में बताना है कि थाइमीन क्या है कुछ ऐसे ही आपको जैसे कॉश्चन साथ हम डिस्कुस कर रहे है बच्चे वैसे ही आपको एक्जाम में भी मिलेगा कुछ बड़े कॉश्चन मिलेंगे कुछ ऐसे वन लाइनर कॉश्चन मिलेंगे जल्दी जल्दी में क्या होता है कॉश्चन आप गलत कर देते हो लक्स के सभी को बताया था B1, B2, B6, B12 और उसी कमी होने वाले रूप उसके जो नाम है वो भी सारी चीज़ें हमने ओलेटे डिस्कुस कर रहे है यहाँ पिसकर आपको प्रक्टिस करना है कौनसा का क्या राइट आंसर होगा निमलिकित में से कौनसा सुमेलिक नहीं है या सिंपल सा बोल दिया जाए तो कौनसा गलत है मैनोमीटर दाप कार्डियोरेटर आंतरिक दहन इंजर कार्डियोग्राफ फड़गती सिस्मोमीटर प्रिस्ट तनाव की वक्रता इसमें से कौनसा गलत है यह आपको बताना है 26 का राइट आंसर क्या हो जाएगा देखो यहां पर मैनोमीटर दाप का मापक है कार्डियोरेटर आंतरिक दहन इंजर यह भी आपसे पूछा गया है अल्रेडी कार्डियोग्राफ, कार्डियो लॉजी इसको पूछा गया है आपसे अलग-अलग एक्जाम में कि कार्डियो लॉजी किसका वहाँ पर ट्रीटमेंट किया जाता है तो हिर्दय से रिलेटेड है कार्डियो तो जबी भी कार्डियो सबना जाए सीधे-सीधे आप हिर्दय के साथ चले जाएगे जो गलत है वो है सिस्मो मेटर यहाँ पर यह पर प्रिस्ट तनाव नहीं होगा ठीक है प्रिस्ट तनाव याने रिलेटिव हुमेडिटी रिलेटिव टैंसन की बात होगी यहाँ पर प्रिस्ट तनाव सर्फस तेंसन होगा यहाँ पर सर्फस तेंसन प्रिस्ट तनाव लिखा होगा, चीक है, चलो, आगे बढ़ेंगे, D option यहां पर गलत होगा, बाकी तीनों सही है, next है, question number 27, गोल क्रीमी निमे टोट से होने वाला रोग कौन सा है, बहुत बार अलग अलग भासा में इसको पूछा जाता है, ठीक है, कभी कभी इसको क्रीमी करक के भी पूछा गया है, आपके एग्जाम में, अल्टी ग्रेड अगर प्रिवियस के रुखा के देखेंगे, तो यहां पर गोल क्रीमी निमे टोट से होने वाले रोग कौन से, पाइल एलिया है, फ्लोरोसी से है, इंसे फ्लाइटी से है, या फिर कुछ रोग है, आंसर कर द अच्छा, फॉस्ट राइट आंसर, विनीता पतेल, क्या लिख रही है, सिस्मोलवाजी, 27 का राइट आंसर क्या हो जागा, ऑप्शन A यहां पर सही हो जागा, जिसने भी आंसर A किया है, सबका सही आंसर है, नेक्स है, मनुसी के अंगों में से हानिकारिक विकिलर के सबसे क यह यादना सबसे कम की बात पुछी गए, प्रभावित अंग क्या है, सु प्रभावित अंग या फिर प्रभावित होने वाला अग, सिंपल तो अगर इसको सिंप्लिफाई करें, तो जो संद के रैडियेशन से जो हमें इंपक्त पड़ता है, हमारे सरीर पे, तो कुछ है जो ज़्यादा इंप्रक्त पड़ता है, जैसे स्कीन है, जो सबसे तेजी से सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है, और सबसे कम पूछा गया है, कि जो सबसे कम प्रभावित होता है, वो अंग कौन सा है, आर्सर करें, question number 28 का, right answer क्या होगा, आख फिर दया है, मस्तिक्स व सबसे लास्ट में प्रभावित होगा, आख फरदय और फेपड़ा और सर्वाधिक की बात करें, सर्वाधिक, तो आपकी क्या हो जाते है, इसके निया पर सर्वाधिक प्रभावित होती है, तो ये आपको याद रखना है, next आजाएंगे 29 पे, यहाँ भी उपर मैं हाइड क करके बताना है, कौन सा सही सुमेलित है, question number 28 का 29 है, 29 का right answer क्या होगा, ये बताना है, ठीक है, vitamin B को आपको बताना है, B1 है यहाँ पर, इसको थोड़ा सा यहाँ पर add कर ले न, vitamin B1, 21 magnesium, right होगा, wrong होगा, hemoglobin, cobald, chlorophyll, thamba, pital, loha, यहाँ पर कौन सा matching सही होगा, answer कर दिजे, question number next का right answer क्या होगा, 29 का right answer आपको बताना है, ठीक है, यहाँ पर option A सही होगा, ये थोड़ा सा इसको इधर करना होगा, ये थोड़ा सा, यहाँ पर देख लेते हैं, ये वाला right होगा, यहाँ पर, A का 2 होगा, यानि vitamin B जो होगा, cobald, इसका right होगा, B का 4 होगा, hemoglobin, जो कि लो होगा, right answer होगा, इसके साथ, match होगा, उसके बाद C का 1 होगा, chlorophyll, magnesium, और पीतल के साथ, तामबा यहाँ पर, right answer होगा, ठीक है, ये अल्री पुछा हुआ है, आपसे exam में, और ये एक बार नहीं, कम से कम, 3-4 बर, same questions को, same pattern, options भी नहीं चेंच किया है, as it is, पुछा गया है, exam में, ठीक है, चले, next question है, question number 30 को देखेंगे, जब रक्त में oxygen की सांदृता में कमें आती है, तो स्वास की गती पे क्या प्रभाव पढ़ता है, जब रक्त की oxygen में सांदृता की कमें आती है, तो स्वास की गती कम होती है, बढ़ जाती है, परिवर्थित नहीं होती, पहले घटती है और फिर बाद में बढ़ती है आंसर दे दिशे question number 30 का right answer क्या होगा 30 का सही जवाब बताना है 30 का B बिल्कुल सही बढ़ जाती है बहुत अच्छा 30 का B आंसर नीतू यादो रीना साहू बिल्कुल बहुत अच्छा very good सभी का right answer आ रहा है 30 का A B नीता जी 30 का A नहीं हो भी होगा यानि कि जब हमारे रग्त में oxygen की स्वांदरता में कमी आती है तो क्या होता है स्वांस की बढ़ जाती है आप देखते हो जब चलने लगते हो या फिर आप कहें तो जब हम कोई काम करते हैं तो थकान महसूस करते हैं क्यों करते हैं क्यों क्योंकि हमारे बाडी में तह लो तो आप राता है या फिर एक ब्लास पानी पीलो क्यूंकि पानी वह पुरमें वह राइन की गती है नॉर्मल हो जाती है लेकिन वाटर में आपको आक्सेजन भी मिलता है तांपरेशन भी मेंटेन करता है आपके बाड़ी को तो बहुत सरы वाटर की गुड़ भी है जो टाइम टो टाइम आपको याद भी रखना है ठीक है नेक्स आते हैं थाटी बन पे कोशन नंबर थाटी बन सुरक्षित पेजल एंग बुरी सफाइद वारा विकास सिल देशों में उत्पन तीन संचरडी रोग है पहले सिसके यह जानों कि विकास सिल देशों की बात की जा रही है यानि वैसे देश जो की डेवलपिंग है अभी डेवलप कर रहे है डेवलप नहीं हुए जैसे अमेरिका हो गया ब्रिटेन हो गया डेवलप कंट्री है लेकिन अभी इंडिया हो गया पाकिस्तान हो गया यह स और चौथा है कमेटिस्म मलेरिया तत्था एड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा 31 का सही जवाब आपको बताना है 31 का राइट आंसर क्या होगा ऑप्संस यहाँ पर देख लेंगे बी ऑप्संस मलेरिया है सिप्रप्रवाहिका है सिस्टो समैसिक है ये तीनों संचरड यह होगा हवा पानी किसी के माध्यम से एक जगह से दूसरे जगह पर अस्थनांत्री होते हैं संचरित होते हैं ठीक है इसका राइट आंसर हो जाएगा सिंकोना की चाल से प्रात आसथी को मलेरिया के उक्चार के लिए प्रयुक्त किया जाता है जिस क्रित्रिम आसथी ने इस प्राकृति कुद्पात को प्रतिस्थापिक किया वह क्या है एक बार आपसे यही कुछन पूछ लिया गया था कि जो मलेरिया है इसके लिए कौन से किसकी सिंकोना की कौन से प्रयुक्त के जाते है छाल का पत्ती का या अलग-अलग चीज़े ठीक है तो यहाँ पर पहली चुस्त हो गया सिंकोना की चाल से प्राप्ट ऑसथी को मलेरिया के उप्चार में अच्छी बात थीक है इन्होंने बता दी किया जाता है ठीक है क्या दिक्त है बता दिए कुशन वे अब यह खोण सबस्ता क्या बन रहा है जिस के इंद्व अब पुछा जा रहा है कि प्रत्रिम को और बिलेक्टिक और इसके बारे में पूछा जा या फिर tetracycline है या फिर ampiceline है राइट आंसर आपको बताना है question number 32 का सही जवाब क्या होगा so right answer यहाँ पर chloroquine इसका right answer हो जाएगा जभी भी question यह पूछेगा तो इसका substitute कह सकते हो artificial replacement कह सकते हो यह आपका B option यहाँ पर सही हो जाएगा question number 33 पर आते है यहाँ पर कता नवर कारण है कुछ जवाड़ों अपना भोजन संसलेसित कर सकते है right है या wrong है कारण है कारण है इसका मतलब आप क्या यहाँ पर use करोगे क्योंकि क्योंकि इन जवाड़ों में हरा पदार्थ जो हरित लवत कहलाता है पाया जाता है answer कर दिजिए question number next का right answer क्या होगा total 35 को ही discuss करेंगे आज हम लोग बाकि 15 को हम next session में discuss करेंगे ठीक है answer करें question number 33 का right answer क्या होगा 33 का right answer यहाँ पर C option करेक्ट होगा A सहीए परन्तों R गलत है कुछ जिवाड़ो अपना भोजन संसलेशित कर सकते हैं कुछ जिवाड़ो की बात की गई है अब जिवाड़ो कौन से जिवाड़ो होगे आपने सुना होगा एक नाम cyanobacteria जो की पृत्वी पर आने वाला पहला जीव था जिसके वज़न से हमें oxygen आज जो प्राक्त करते हो न आप वो cyanobacteria की ही दे ठीके जो पहली बार oxygen को बनाने का काम किया था तो वो कुछ ऐसे जीव होते है algae हो गया या फिर cyanobacteria हो गया ये सब क्या है plant वगरा तो plant में आ जाएंगे लेकिन cyanobacteria एक ऐसा जीव है जो क्या है जो अपना वोज़न संसलेसित करते है संसलेसित मतलब की जो photosynthesis process से प्रकास संसलेसित जो प्रक्रिया है उसकी थूँ अपना वोज़न बनाते है clear तो यहां पर right answer क्या हो जो पहला वालत option सही है दूसरे कहें इन जीवाड़ों में हरा पदार्त जो हरित लवक कहलाता है पाया जाता है कुछ जरूरी नहीं कि उसमें हरित लवक पाया जाए है न क्योंकि उस जीवाड़ों अपने भोज़न स्वेम बनाते हैं कोई जरूरी नहीं कि उसमें हरित लवक की प्राप्ति हो या पाया जाए तो option यहां पर क्या हो जाएगा C option यहां पर हो जाएगा कि A तो सही है सही बाद है लेकिन B क्या है गलत है आते हैं 34 कहां गया 34 गयब है क्या question number 33 के बाद 34 गयब है कोई बात में 35 है numbering यहां पर थोड़ा सा अलग हो गया लग रहा है golden rice जयाफ तोगी की एक ऐसी उपलब्दी है जो भोगता के लिए भी उतने ही लावप्रदर जितनी की किसानों के लिए यह most important question है thought के through इसको आपको clear करना है इस चावल का पीलापन बीटा कैरोटीन की अधित माता को प्रदर्शित करता है जो यौगी के सरीर में vitamin A से परिवर्तित होता है answer इसका बताना है इसका right answer क्या होगा question lengthy है इसका answer आपको खुदी बता दूगी 25, 35 का right answer जो होगा वो यहाँ पर B है ठीके 35 का right answer क्या है B होगा यानि A और R दोनों सही है परनतो R A की सही ब्याख्या नहीं करता इस चावल का पीलापन बीटा कैरोटीन की अधिक माता को प्रदिशित करता है जो यौगी के सरीर में बीटामिन A परिवर्तित करते हैं यह इसका right answer हो जाएगा दोनों सही है लेकिन एक दूसरे की ब्याख्या नहीं करता है यहाँ पर right answer हो जाएगा ठीके इसी सिरीज को हम लोग कल continue करेंगे और आज के लिए इतना ही मिलते हैं आपसे कल के session में यह 34, 35 से ही जिलते हैं नेक्स क्लास में आपको कल के classes में 15 questions के साथ आज के लिए इतना ही thank you thank you so much कर दाएब है कर दाएब झाल झाल झाल